कर्मी, पेंशन भोगियों और सैनिकों को बड़ा तोहफा तो नहीं मिला है, लेकिन झटका ज़रूर लग गया है। एट्थ पे कमीशन ओआरओपी थ्री और ओल्ड पेंशन स्कीम पर क्या क्या हुआ है, केवल एक घोषणा हुई है, बाकी सब वैसा का वैसा ही है। आपको मैं वो घोषणा दिखाता हूँ क्या घोषणा की गई है। सबसे पहले तो मैं बता दूँ, एट्थ सीपीसी की डिमांड कर रहे थे कि बजट में घोषणा होगी, उसकी ज़िक्र तक भी नहीं उसका किया गया और ना ही उसकी कोई घोषणा की गई। लेकिन एक घोषणा की गई है जिसमें कि सबसे बड़ी जो घोषणा है ओपीएस को लेकर की गई है, ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर। पहले जो ओल्ड पेंशन स्कीम में सैलरी का 10 परसेंट कटाते थे, अब वो 14 परसेंट कटा सकते हैं और सरकार भी इसमें 14 परसेंट ऐड करेगी। यानी कि जो 14 परसेंट कटाएँगे और सरकार 14 परसेंट देगी अपने बेसिक का, वही आपकी पेंशन बाद में निर्धारित होगी। ओल्ड पेंशन स्कीम नहीं चालू होगी, पुरानी जो पेंशन स्कीम है वो नहीं चालू होगी, नई पेंशन स्कीम ही रहेगी। बस उसमें बदलाव क्या हुआ है, पहले 14 परसेंट पेंशन के तौर पर कटता था, 10 परसेंट कटता था, अब इसको 14 परसेंट कर दिया गया है, एनपीएस में डाल सकते हैं। इसके अलावा कोई बदलाव नहीं हुए हैं। दूसरा जो बदलाव हुआ है, टैक्स डिडक्शन में हो चुका है। टैक्स डिडक्शन में थोड़ा कर दिया है, जो नई नई टैक्स रिजीम है उसमें कहा गया है कि तीन लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा जैसा कि पहले था, लेकिन एक स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार जो था अब पचहत्तर हजार कर दिया गया है। बाकी कोई बदलाव नहीं किए गए हैं। स्टैंडर्ड डिडक्शन पचहत्तर हजार कर दिया गया है, पहले ये पचास हजार था। और बता दें एनपीएस में जो नियोक्ता है वो चौदह परसेंट का योगदान कर सकते हैं और इसके अलावा टैक्स में छूट दी गई है, बाकी किसी में छूट नहीं दी गई है। ओल्ड पेंशन स्कीम बहाली नहीं होगी, एनपीएस पेंशन सीमा का रिव्यू होगा, यानी कि पेंशन सीमा आपकी कितनी की जाए ये रिव्यू होगा। एट्थ पे कमीशन, ओआरओपी थ्री, अठारह महीने डीए और अग्निवीर पर एक भी शब्द वित्त मंत्री नहीं बोली और कोई भी घोषणा नहीं हुई। तो केंद्रीय कर्मचारियों को बहुत बड़ा झटका लगा है। जैसी उम्मीद थी वैसी कोई भी घोषणा नहीं हुई और पूरा निराधार बातें होती रही। जो ओल्ड पेंशन स्कीम है उसकी भी बहाली को मना कर दिया है। एनपीएस में कहा गया है कि आप 14 परसेंट अब कटा सकते हैं बेसिक का।